हेलो विवर्स मैं हूं रोहित और आप आपके सुनी आज मैं आपको ब्लुटूथ पैनल का यह जो ब्लुटूथ पैनल है इसको तो 62-83 में 62-83 का किट में लगाना बताऊंगा तो चलिए शुरू करते हैं यह रहां ब्लुटूथ पैनल इसमें यह ब्लुटूथ का सिंबल है तभी यह ब्लुटूथ है बार्केट में एक और मिलता है वह ब्लुटूथ नहीं रहा है और इसके साथ हमें एक रिमोट और यह दो वायर मिलता है और इस पैनल को आउन करने के लिए हमें एक आइसी की ज़रूद परती है इस आइसी का नमबर है 705 और इस आइसी को चलाने के लिए हमें कनेक्शन देना परता है यह यह आइसी आपको यह आइसी 20 से 30 बोल्ट को 5 बोल्ट में तोड़ देता है यह सिर्फ 5 बोल्ट ही निकलता है और इसका यह जो बीच वाला है यह बीच वाला ग्राउंड हो जाता है यह निगेटिव यह इनपूट यानि पॉजिटिव इदर से जाएगा इदर से निकलेगा और पूट के लिए हम वे इस आइसी के बहुत जादव स्जाओ थे अप इसको यह मैं इसमें लगाने वाला हूं बासट थेरा कर्कट में आप इसको 24-44 में भी लगा सकते हैं यह चौवारी सालीज का पर दोर सब्सक्राइब लगा सकते हैं वीच दिस्तीस में कहीं भी लगा सकते हैं तो चलिए मैं आपको इसका connection बजाता हूँ सबसे पहले सबसे पहले इसमें देखिए थोड़ा मैं फोकस कर लेता हूँ कि यहाँ पे देखाना सुर्जास हो यहाँ पर यहां पर फाइब वोल्ट और ग्रॉंड तो आपको यहाँ पर फाइब देना है जो आई सिसर hedge सफ नहीं यहाँ अखिरल्ड लगा देंगे या ग्राउन और फाइब वोल्ट लगाते वो तो यह तुरत उड़ाता एक सेकन्ट भी नहीं लगता ऊड़ने में इसलिए आपको इसको ध्यामस अलता पड़ेगा पौल्यटिव को पौलीटिव और नेगेटिव को नेगेटिव हैं और यह जो है यह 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 ये एक बासक तरासी का मैंने फूल वारिंग उताया था अगर आपने नहीं देखा है तो मेरे वीडियो में जाकर देख सकते हैं या मैं आई बटन में लिंक देज़ुगा आप भाँ पर जाकर देख सकते हैं चलिए इसको मैं आप पो जोड के बताता हूं है सबसे पहले मैं जोड लेता हूं आप लोग देखके करिया है नहीं तो गलत हो जाएगा तो यह दूरत ऊड़े जाएगा उड़ने में जरासा टाइम नहीं लगता है इन्पुट हो गया यह ओन हो जाएगा अब इससे इसको हमें यह जो नवाय को में ट्रांफर्मा में देना है और इस बहुत जराथी को मैं इसमें जोड़ के बताता हम कहां कौन सवायर लगेगा यह देखिए यह तीन वायर है यह तीन वायर है एल एल आर और ग्राउन यह यह आर यह बीच वाला ग्राउन है तो 22 में हम लोग यहां पर और आक्स देते हैं उसी के जागा पर यह चेनिक करते हैं ल आर व्राउन यहां टेनाए यहां पर रहता है बीच में बीच में ग्राउंड रहता है यह एल रहता है और यह आर रहता है तो हमें बस इस बुलूदुस पैनल का एल आर करके और ग्राउंड को कनेक्ट कर देना है बस आक्स के जगा इसको लगा देना है यह हो गया ग्राउंड यह हो गया एल यह हो गया और यह हो यार यह ब्लुटूथ पैनल का कनेक्टा हो गया और यह वायर अंटीना के लिए रहता है आप स्पीकर जोल लेते हैं मैं आपको पूरा चलाक के भी देखा हूँ है स्पीकर के लिए एक ठोग्राउंड रहता है मैंने बासर त्यलाजी का पूरा वीडियो अच्छा त्यला से समझाया है आप उसको आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं जो जूटके है स्पीकर यह दो वायर ट्रांस्फर्मा का वायर है मैं इसका ट्रांस्फर्मा से चलाने वाला हूँ अब यह रहा ट्रांस्फर्मा के लिए इसको मैं ट्रांस्फर्मा में जोड़ देता हूँ दोनों वायर को सबस्के दोनों वायर कि इसको आप कोई भी सर्किट में लगा सकते हैं है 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 यह जूटके रांस्फर्मा के साथ और यह जो है इसको आपको पॉजिटीव में देना है तो वह पॉसिटिव में देने की लिए yeah मैं देखी यहां पर 12 फॉसिटिव जेखा ऊए बाराह फॉल्ल पॉसिट्व बस इसका । Iowa इसका पॉसिटिव देने की यहां पर लगा देना है करे वार आरा हूँ इसको एक ट्रांसपनों से मैं इसको भी चला रहा हूँ हमारा पूरा circuit हो गया अब भी आपको चला के दिखा देता हूँ विशक एध डिखा देता हूँ यह हमारा Bluetooth आउन हो चुका है चलिए, अब मैं आपको गाना चला कर दिखा देता हूँ जाग करेगी दुनिया, तेरा मेरा अपसाना तेरा मेरा अपसाना करेगी दुनिया, देखा अपने, फुल बुलू दूत हो गया, और वीडियो देखने के लिए धन्यावाद, आप अदेए छूबू